Hello friend, welcome to your channel Gyan For Exam. आज के इस वीडियो में हम सब जानेंगे Mahajanapad काल से संबंधित 35 प्रश्न महत्वपूर्ण प्रश्न को। ये जो सभी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं आपके आने वाले Exam, चाहे वो Ntpc हो या आपके वन डे Exam जितने भी है, उसमें बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे। और ये जो प्रश्न हमने कलेक्ट किया है ये आपको डायरेक्ट वन लाइनर में ही आपको प्रश्न देखने को अक्सर मिल जाता है। तो आइए जानेंगे Mahajanapad से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्न को। शुरू करने से पहले अगर जो लोग हमारे साथ नहीं जुड़े हैं दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको Unacademy के बारे में बताना चाहूँगा। Unacademy जहां लाया है आपके लिए एक Free Plan, जिसमें आपको बिहार के टॉप एजुकेटर से पढ़ने का सुनहरा मौका मिलेगा। उसी के साथ मिलेगा आपको 300 से ज़्यादा free live classes live doubt clearing के साथ, 20,000 plus practice questions, free mock test और उनके एनालिसिस और भी अन्य बहुत कुछ, जहां पर आपको daily T twenty free live quiz कराई जाती है। इस daily T twenty free live quiz में 20 क्वेश्चन 20 मिनट में कराए जाते हैं रात 8 बजे। साथ ही आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और इस Free Plan को एक्सेस करने के लिए डाउनलोड करें Unacademy कोड को यूज करते ही आपको इंस्टेंट 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। एक और ज़रूरी सूचना, एक और ज़रूरी इंफॉर्मेशन यह है हमारे दोस्त कि Unacademy लेकर आया है प्लस बैचेज आपकी ऑल राउंड प्रिपरेशन के लिए। जी हाँ, जहां पर अब Unacademy के साथ आप अपना मनपसंद बैच ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन के हिसाब से आप अपने मनपसंद बैचेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और ये सारे बैचेज जो हैं हमारे अगले हफ्ते शुरू हो रहे हैं और आप अपने प्रिपरेशन में जहां भी हैं आपको बहुत मदद करने वाली है। तो आइए जानते हैं इन कोर्स के बारे में। इन कोर्स में आपको मिलेंगे 60 दिन Bpsc मेंस बैच जो कि 4 जनवरी से शुरू हो रहा है। उसके साथ साथ मिलेगा फाउंडेशन कोर्स प्री और मेंस का जो 5 जनवरी से शुरू होगी। साथ ही 80 दिन का live crash course for SI, यानी कि आपका सपना है दरोगा बनने का, तो वो भी आपको मिलेगा।
अगर आपने इस बार का प्रीलिम्स दिया है और मेंस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो इनरोल करें लक्ष्य बैच को। इसमें सारे Gs के सब्जेक्ट्स टॉप एडुकेटर के द्वारा कवर कराए जाएंगे, जिनके साथ पीडीएफ रिवीजन नोट्स भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिए जाएंगे। उसी के साथ आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी कराई जाएगी। तो हुई ना पूरी Bpsc मेंस की प्रिपरेशन। कोर्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आज ही जाएं और कोर्स को इनरोल करें। उसके साथ साथ अगर आप Bpsc की कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं फुल गाइडेंस के साथ, तो बिल्कुल भी देरी ना करें, ज्वाइन करें मिशन विजय फाउंडेशन बैच को। विजय फाउंडेशन बैच में आपको यहाँ पर क्योंकि प्री प्लस मेंस का कंप्लीट कोर्स तो कराए ही जाएंगे, उसके साथ साथ ही रोज लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन भी होगा और मेंस के लिए आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी आपको कराए जाएंगे। यही नहीं, आपको इस कोर्स में डेली Current अफेयर्स कवर कराए जाएंगे दिन में दो बार। अपने मार्ग में आगे बढ़ने के लिए आज ही ये कोर्स हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। उसके साथ साथ अगर आप चाहें तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं हमारे टॉप एजुकेटर के साथ। तो आइए, कैसे आपको Unacademy subscription लेना है उसके लिए Unacademy app को डाउनलोड करें, Bpsc कैटेगरी को सेलेक्ट करें और सेलेक्ट करते ही आपको गेट subscription पे जाना है और वहां जाते ही आप हमारा कोड यूज करें Amar10। Amar10 code use करते ही आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा, जहां पर आपको एक महीने से लेकर 24 महीने तक का कोर्स आप कर सकते हैं और जो मोस्ट वैल्यूएबल है वह है 12 महीने का कोर्स। तो आज ही हमारा subscription कोड डाल करके Unacademy join करें और download Unacademy app now to crack Bpsc and let's crack it. वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑन करके हमारे साथ जुड़ जाएं। और इसके पीडीएफ के लिए आप हमारा टेलीग्राम लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां ज्वाइन कर जाएं, वहीं पर आपको इसके पीडीएफ दिए जाएंगे। तो आइए जानते हैं, एक एक प्रश्न को जानेंगे। पहला जो प्रश्न है पहला जो प्रश्न है वह है Magadh में सबसे प्राचीन वंश का संस्थापक कौन था? Magadh का जो सबसे प्राचीन वंश था उस वंश का नाम भी बृहद्रथ था और बृहद्रथ वंश का संस्थापक था खुद बृहद्रथ। ये जो अक्सर Exam में कभी-कभी देखने को मिला है कि बृहद्रथ किस वंश से संबंधित है, तो आप आंसर करेंगे बृहद्रथ वंश से ही।
अगला प्रश्न है, बिंबिसार का संबंध किस वंश से था? बिंबिसार और एक बिंदुसार, इसे ध्यान में रखना है। एक बिंदुसार होता है और एक बिंबिसार। तो ये जो बिंबिसार है यह Haryak vansh से संबंधित है, जबकि बिंदुसार का संबंध है Maurya vansh से, इसे भी ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, Haryak vansh के किस शासक को कुनिक कहा जाता था? कुनिक के नाम से Haryak vansh का वह शासक जो है उसे अजात शत्रु को जाना जाता है। जो अगला प्रश्न है वह है, किस शासक ने गंगा व सोन नदियों पर पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना की थी? गंगा और सोन नदियों के तट पर पाटलिपुत्र स्थित है, जिसकी स्थापना किया था उदयन ने। सही आंसर है उदयन। अगला जो प्रश्न है, सिकंदर महान की मृत्यु कहाँ हुई थी? सिकंदर महान की मृत्यु जो है यह 323 ईस्वी पूर्व में बेबीलोन इराक में हुआ था और यह भारत में 326 ईस्वी पूर्व में आया था और 323 ईस्वी पूर्व में इसकी मृत्यु हुई थी। अगला प्रश्न है, सिकंदर महान ने भारत पर आक्रमण कब किया था? तभी हमने बताया कि सिकंदर ने 326 ईस्वी पूर्व में भारत पर आक्रमण किया और 323 ईस्वी में इसकी मृत्यु हुई और इसकी एक प्रमुख घोड़ा ने एक बहु केफला नामक नगर भी बसाया था। प्रश्न, सिकंदर का मुख्य युद्ध किस नाम से जाना जाता है? सिकंदर और पोरस के बीच में हुई युद्ध है हाइडेस्पीज की युद्ध, जो झेलम नदी के तट पर लड़ा गया था, इसलिए हाइडेस्पीज युद्ध को झेलम का युद्ध भी कहा जाता है और यह सिकंदर और पोरस के बीच में हुई थी। अगला प्रश्न है कि सिकंदर के युद्ध का क्या महत्व है? सिकंदर के युद्ध का महत्व यह था कि यूरोप से भारत के लिए थल मार्ग यानी कि स्थल मार्ग मार्ग का खोला करना, स्थल मार्ग को ओपन करना इसका मुख्य उद्देश्य था। आगे जो प्रश्न है कि भारत में सिकंदर का मुख्य युद्ध किसके साथ हुआ था? तो भारत में सिकंदर और पोरस के साथ जो युद्ध हुई थी, जो हमने जाना हाइडेस्पीज का युद्ध या झेलम का युद्ध। आगे जो प्रश्न है, पाली ग्रंथों में गांव के मुखिया को क्या कहा गया है? तो पाली ग्रंथ में गांव के मुखिया को भोजक के रूप में जाना गया है। भोजक कहा जाता है गांव के मुखिया को। प्रश्न, उज्जैन का प्राचीन नाम क्या था? उज्जैन का प्राचीन नाम है अवंतिकी। आगे प्रश्न है, नंद वंश का संस्थापक कौन था? तो नंद वंश का संस्थापक था महापद्मनंद और नंद वंश का जो अंतिम शासक था वह था घनानंद और घनानंद को मारकर ही चंद्रगुप्त मौर्य ने Maurya vansh की स्थापना किया था।
आगे प्रश्न है, प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण किसके द्वारा किया गया है? पहला विदेशी आक्रमण करने वाला प्राचीन भारत में वह है ईरानी। अगला जो प्रश्न हमारा, Magadh की प्रथम राजधानी कौन सी थी? तो Magadh की जो प्रथम राजधानी थी वह है गिरिब्रज या राजगृह, वर्तमान का राजगीर। वर्तमान का राजगीर जो कि बिहार के नालंदा डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, नालंदा जिला में स्थित है, जो कि Magadh की प्रथम राजधानी हुआ करती थी। उसके बाद Magadh की दूसरी राजधानी बनी वैशाली और फिर तीसरी राजधानी बनी थी पाटलिपुत्र। तो इसे भी ध्यान रखेंगे, पाटलिपुत्र इसकी तीसरी राजधानी बनाई और पाटलिपुत्र को राजधानी बनाया था उदयन ने, जबकि वैशाली को राजधानी बनाया था महापद्मनंद यानी कि नंद वंश के शासक ने। आगे प्रश्न है, किस शासक ने सर्वप्रथम पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी बनाया था? पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी बनाने का कार्य किया उदयन, और पाटलिपुत्र जो है यह गंगा और सोन नदियों के किन-, किनारे पर स्थित है। आगे प्रश्न है, सोलह Mahajanapad की सूची किस में है? सोलह Mahajanapad की सूची का वर्णन हमें अंगुत्तर निकाय में मिलता है, जो कि बौद्ध सम-, बौद्ध धर्म से संबंधित है और जैन धर्म के, ध्यान रखेंगे, जैन धर्म के भगवती सूत्र से भी सोलह Mahajanapad के बारे में जानकारी मिलती है। इन्हीं सोलह Mahajanapad में से एक सबसे प्रमुख Mahajanapad था Magadh Mahajanapad. Magadh की राजधानी थी राजगृह। अगला देखेंगे, Magadh का कौन सा शासक सिकंदर का समकालीन था? Magadh का जो सिकंदर के समकालीन था वह है घनानंद या धनानंद, और इसे ही मारकर चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य की सहायता से मौर्य वंश की स्थापना की थी। अगला जो प्रश्न है, प्रथम ईरानी शासक कौन था जिसने भारत के कुछ हिस्से को अपने कब्जे में लिया था? वह था डेरियस। आगे जो प्रश्न है वह नंद वंश का अंतिम सम्राट कौन था? नंद वंश का अंतिम सम्राट था धनानंद, और नंद वंश के बाद ही आता है Maurya vansh, जबकि नंद वंश का प्रथम शासक था महापद्मनंद। आगे जो प्रश्न है, भारत में मुद्रा का प्रचलन कब हुआ था? यानी कि भारत में एक तरह से रुपये का प्रचलन कब से माना जाता है? तो 600 ईस्वी पूर्व से। आगे प्रश्न है हमारा कि किस शासक ने अवंती को जीतकर Magadh का हिस्सा बना दिया? अवंती को जीतकर Magadh का हिस्सा बनाया था शिशुनाग, और शिशुनाग जो है यह नाग वंश से संबंधित है।
अगला प्रश्न है कि छठी सदी में भारत का सबसे शक्तिशाली राज्य कौन सा था? छठी सदी में यानी कि Mahajanapad में सबसे महान Mahajanapad, शक्तिशाली Mahajanapad जो था वह Magadh है, जिसकी राजधानी राजगृह हुआ करता था। आगे जो प्रश्न है कि किस शासक को सोनिया यानी कि नियमित व स्थायी सेना रखने वाला कहा जाता है? सोनिया का मतलब होता है नियमित और अस्थायी सेना रखने वाला, तो वह है बिंबिसार। और बिंबिसार का संबंध है Haryak vansh से, जबकि बिंदुसार का हमने बताया था कि Maurya vansh से संबंध है। अगला जो प्रश्न है कि गृहपति का अर्थ क्या है? गृहपति का अर्थ होता है धनी किसान, यानी कि अमीर किसान को गृहपति के नाम से जाना जाता है। आगे जो प्रश्न है कि किस शासक ने राज्यारोहण के लिए यानी कि राज्याभिषेक के लिए अपने पिता की हत्या की तथा बाद में वह अपने पुत्र द्वारा मारा गया? तो यह है अजातशत्रु। अजातशत्रु ने बिंबिसार की हत्या की। बिंबिसार अजातशत्रु का पिता था और बिंबिसार की हत्या करने के बाद अजातशत्रु राजगद्दी पर बैठा। फिर अजातशत्रु की हत्या उसका पुत्र उदयन ने करके फिर से वह Haryak vansh का राजा बना। आगे, विश्व का प्रथम गणतंत्र किसके द्वारा और कहाँ स्थापित किया गया था? विश्व का प्रथम गणतंत्र जो स्थापित किया गया था लिच्छवी वंश द्वारा स्थापित की गई थी और यह वैशाली में स्थापित हुआ था। ये वैशाली वर्तमान बिहार में ही स्थित है। आगे प्रश्न है कि महाजनपदों का उदय कब हुआ था? Mahajanapad का उदय हुई थी छठी शताब्दी में, जिसका हमें वर्णन मिलता है अंगुत्तर निकाय, अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र में। अगला जो प्रश्न है वह है कि किस जैन ग्रंथ में सोलह महाजनपदों का वर्णन है जो अंगुत्तर निकाय से थोड़ा अलग है? यानी कि जैन ग्रंथ की बात कर रहा है तो जैन ग्रंथ जो है वह है भगवती सूत्र और बौद्ध ग्रंथ है अंगुत्तर निकाय, दोनों में कुछ भिन्नताएं पाई गई है। अगला जो प्रश्न है कि भारत में पहला यूरोपीय आक्रमण किसके द्वारा किया गया था? पहला यूरोपीय आक्रमण किया गया था यूनानियों के द्वारा, जिसमें सिकंदर जो है यह एक यूनानी था। आगे जो प्रश्न है कि किस शासक को उग्रसेन के नाम से जाना जाता है? उग्रसेन के नाम से जाना जाता है Nanad vansh के संस्थापक महापद्मनंद को। अगला प्रश्न है कि सिकंदर के साथ भारत आने वाला इतिहास।
अगला प्रश्न, काशी और लिच्छवी का विलय Magadh साम्राज्य में किसने किया? काशी और लिच्छवी जो गणराज्य था इसे Magadh साम्राज्य में मिलाने का कार्य किया था जात शत्रु, और अजात शत्रु का संबंध है Haryak vansh से। Haryak vansh को प्रीतहंता वंश भी कहा जाता है। आगे जो प्रश्न है कि अजातशत्रु का उपनाम क्या था? अजातशत्रु का उपनाम है कुणिक। आगे जो प्रश्न है कि अजातशत्रु किस धर्म का अनुयायी था? तो अजातशत्रु बौद्ध धर्म का अनुयायी था। और अजातशत्रु की हत्या किसने की? तो अजातशत्रु की हत्या उसी का पुत्र उदयन ने किया था। आगे जो प्रश्न है कि अजातशत्रु गद्दी पर कब बैठा? तो यह गद्दी पर बैठा था चार सौ बानवे ईस्वी पूर्व में। अगला प्रश्न है कि धनानंद के बाद शासन किसने प्राप्त किया था? धनानंद के बाद यानी कि नंद वंश के बाद किसकी शासन हुई? तो वह है चंद्रगुप्त मौर्य की, यानी कि Maurya vansh का। और Maurya vansh को चंद्रगुप्त मौर्य के शासन दिलाने में सबसे बड़ा हाथ चाणक्य या विष्णुगुप्त या कौटिल्य का हुआ करता था। तो ये थे आज के हमारा 35 प्लस Mahajanapad से संबंधित प्रमुख प्रश्न। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आए होंगे। जो लोग हमारे साथ नहीं जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पीडीएफ पाने के लिए आप हमारा टेलीग्राम लिंक जो नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जाते जाते आप हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और थैंक्स फॉर वॉचिंग। और इसी के साथ जय हिंद, धन्यवाद।